अभी टाइम हो रहा है 1:16 और हम लोग का नेक्स्ट डेस्टिनेशन है कोटे abbey falls, जो कि यहाँ से है 14 minutes, almost 4.3 kilometres as per Google map. तो वहीं चलते हैं और कोटे एबे के बाद हम लोग चलेंगे abbey falls. मुझे जो लग रहा है इस रास्ते पे कोई उतना आता नहीं है, क्योंकि एक भी लोग तो देख नहीं रहे हैं कोई गाड़ी या कुछ इधर से जा रहा है करके। ऊटी में कहीं भी इस जगह का नाम मेंशन नहीं है, मतलब जो भी मैं ट्यूटोरियल देखा हूँ ये जगह का नाम कहीं भी मेंशन नहीं है। सॉरी ऊटी नहीं, Coorg, <laughs> sorry my bad, Coorg में ये जगह का कहीं भी नाम मेंशन नहीं है। ये हम लोग को पता चला जो हमें रूम दिखाने लेके गए थे वहाँ से, मतलब उनसे मुझे पता चला। वो बोले कि ये भी अच्छा फॉल्स है abbey falls की तरह, इधर भी घूम के आओ करके। That's the reason we are going. और coorg में आने के बाद ये दूसरा ब्रिज, हम लोग जा तो रहे हैं फॉल्स, लेकिन जाने के बाद बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा लगता नहीं है, क्योंकि कम से कम नदी में तो बिल्कुल पानी नहीं है, तो पता नहीं फॉल्स में कितना रहेगा।
इधर अभी नहीं अच्छा
हाँ, मानसून के टाइम में रहता है। हम लोग लगभग आ चुके हैं कोटे abbey falls. यहाँ देखो किसी का घर है तो ऊपर,
हाँ
यहाँ ऊपर ये देखो पहला इंसान दिखा इस रास्ते में, कोई ऑटो लेके जा रहे हैं। अरे कोटे abbey falls जस्ट सामने। हाँ
हाँ,
ओके,
thank you.
यह है कोटे abbey falls का parking.
I can see the falls.
तो
That is not कोई बड़ा फॉल्स,
I don't, हाँ उतना फेमस नहीं है तो should be small one only.
छोटा मोटा एक है, देख सकते हो,
तो let's park the bike here.
लेकिन मस्त था, मुझे तो मजा आ गया। थोड़ा डर डर के आए, लेकिन जरूर एक बार भी मैंने नहीं बोला कि गाड़ी घुमा लो। नहीं।
हाँ, तो यही है बेसिकली कोटे abbey falls का एरिया। और ये जो जगह है ये सारा शॉप्स है और इधर बाइक पार्किंग का प्लेसेस है। तो वहाँ मेरा बाइक पार्क है जो दिखाई दे रहा है थोड़ा सा ब्रिज के ऊपर। और मैं आपको दिखाता हूँ फॉल्स क्या है। और उससे पहले एक बार यहाँ देख लीजिए, ये सारा लोग नहा रहे हैं। तो abbey falls में जो है नहाने का परमिशन नहीं है, लेकिन यहाँ है। मेरे ख्याल से रीज़न ये है कि यहाँ फ्लो उतना ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए। फॉल्स देखिए। नहीं नहीं, मैं तो मजाक कर रहा था। कोटे abbey falls है ये, यहाँ है। और इस तरफ लोग नहा रहे हैं, अब इस तरफ भी नहा सकते हैं, काफ़ी लोग गए हुए हैं। मैं जूम करके थोड़ा सा दिखाता हूँ, ये कुछ ऐसा दिखता है।
और यहाँ का वादिया भी ठीक ठाक है, मतलब बहुत बढ़िया तो नहीं है लेकिन ठीक ठाक है। तो यही है फॉल्स का रास्ता। ओके, यहाँ एक रिजॉर्ट भी है जो कि काफ़ी अच्छा है। शायद मैं ये रिसर्च करने के टाइम थोड़ा देखा भी था फॉल्स के पास, बहुत सही जगह है।
उसका दिखा रही ना, कौन सा दिखा?
So this is a closer look of the falls and बहुत बड़ा तो नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि मानसून के टाइम में जो है वो बहुत भर जाता है। लेकिन एक अच्छी बात है, पानी बहुत क्लियर है और यहाँ आप नहा भी सकते हैं। काफ़ी लोग उधर नहा भी रहे हैं, ब्रिज के उस पार भी जैसे मैंने दिखाया था, और यहाँ भी लोग काफ़ी नहा रहे थे। अभी तो कोई नहा रहे हैं, मतलब कोई नहीं नहा रहा है अभी भी। तो हम लोग कोटे abbey falls से अभी निकल रहे हैं। खास कुछ था नहीं, बहुत छोटा सा एक फॉल्स था, ऑन the way पड़ता है तो it's worth visiting. लेकिन आप इस फॉल्स के लिए अगर अलग से आना चाहते हैं it's not worth. तो हम लोग अभी निकल रहे हैं और जा रहे हैं abbey falls. अभी पता नहीं कितना डिस्टेंस है और कितना दूर है, लेकिन लगता है काफ़ी दूर होगा यहाँ से। तो यहाँ फाइनली एक होटल मिला जहाँ वाइट राइस मिलता है। तो अभी यहाँ गाड़ी पार्क करेंगे और थोड़ा चावल वावल खाएंगे, खा के फिर राइड कंटिन्यू करेंगे। टाइम हो रहा है 2:20 और हम लोगों का सिर्फ 2 ही पॉइंट कवर हुआ है सो फार, और काफ़ी पॉइंट अभी कवर करना बाकी है। तो पहले खाना खा लेते हैं फिर चलते हैं।
White rice sambar omelette
हाँ, it's okay, white rice sambar omelette right.
ना ना, और सब्जी।
Okay, तो हम लोग का अभी लंच हुआ, ये सारा सामान रखा हुआ है और मेरा पिलियन भी उधर ही है। लंच के सांभर और ऑमलेट और राइस, सिंपल सा है। थोड़ा सा यहाँ बैठ रहे हैं क्योंकि यहाँ का जगह बहुत अच्छा है। खाना पीने के बाद ऐसे ही हम लोग बंगाली लोग हैं तो थोड़ा सा वो आलस टाइप का लग जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ व्यू कैसा है। ऐसे तो बहुत ही बैंगलोर बोलिए कोलकाता बोलिए, बहुत सारा रेस्टोरेंट सिर्फ और सिर्फ व्यू के लिए पैसा लेता है। तो ये कुछ ऐसा जगह है, मैं दिखाता हूँ आपको व्यू। है रेस्टोरेंट और यहाँ जहाँ हम लोग बैठ के खाना खाए, और ये है वादिया।
बहुत सही है, बहुत अच्छा है। और यहाँ ये लोगों का अपना गार्डन भी है जहाँ फ्रूट्स वगैरह होता है, जैसे यहाँ पाइनएप्पल हुआ है। तो ऐसा नीचे बहुत सारा हम लोग घूम के आए अभी, बहुत सारा सब्जी और बहुत सारा चीज़ होता है जो ये लोग बेचते हैं काफ़ी कम प्राइस में। हम लोग एक पाइनएप्पल भी लिए 20 रुपए में, इससे बड़ा था वो काफ़ी, लेकिन वो 20 रुपए में लिया, बहुत अच्छा है। यहाँ एक नया इन्फॉर्मेशन पता चला, मेरा जो पिलियन है वो बात कर रहे थे ओनर से। यहाँ उन लोगों का लैंड है, लगभग 2 एकड़ का एरिया है जो इन लोगों का खुद का है। और हम लोग काफ़ी कोशिश किए थे एक्चुअली यहाँ आने से पहले कि अगर कहीं टेंट मिल जाए, मतलब कोई टेंटिंग कैंप हो। ऐसे कैंप एज सच हम लोग नहीं ढूंढ रहे थे, हम लोग ढूंढ रहे थे कोई अलग से, सिर्फ हम लोग ही रहेंगे और जगह थोड़ा सिक्योर हो, कोई दिक्कत ना हो वहाँ। ये ऐसा नहीं कि चीता वीता रात को निकल जाए और उठा के लेके चले जाए, ऐसा नहीं, थोड़ा सा सिक्योर हो और सारा चीज़ का फैसिलिटी भी रहे। तो ऐसा ये जगह है। यहाँ का वादिया तो जो वादिया है वो अनडाउटेडली बहुत ही अच्छा है, ठीक है, आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा जगह है। और यहाँ जितना ओपन प्लेस है सब कुछ इन लोगों का है, तो कहीं भी आप टेंट लगा लीजिए और आप कुछ भी कीजिए अपना मन से, कोई दिक्कत नहीं। फूड वगैरह जो भी एकोमोडेशन चाहिए ये लोग प्रोवाइड करते हैं, पानी, फूड, बॉनफायर अगर आप करना चाहते हैं ये लोग ही वो लगा देंगे, सारा कुछ इंतज़ाम कर देंगे। ये लोग चार्ज करते हैं 700 पर हेड अगर आप रहना चाहते हैं, starting from tent to bed sheet, blanket, सब कुछ। तो coorg तो मानसून में ऐसे अच्छा होता ही है बहुत ज़्यादा, और मानसून में टेंटिंग का अलग ही एक्सपीरियंस रहता है। तो अनडाउटेडली आप लोग यहाँ आ सकते हैं। मतलब मेरा अगर प्लान नहीं रहता ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं यहाँ रुक जाता, मुझे अगर पहले पता रहता मैं यहीं आके रुकता, लेकिन आप नहीं कर सकते। But I will try to come later कोई और दिन। और मैं कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, और साथ में ये ओनर है जो उनका कॉन्टैक्ट नंबर बताएंगे। आप कॉन्टैक्ट नंबर बताता हूँ, कॉन्टैक्ट नंबर आपका बताइए।
8966 316 5166।
हाँ हाँ, 5166, ये है इनका कॉन्टैक्ट नंबर। तो हम लोगों का लंच हो गया है कंप्लीट, अब यहाँ से निकलने का बारी। नेक्स्ट डेस्टिनेशन है abbey falls, जो कि यहाँ से लगभग 29 मिनट्स अभी दिखा रहे हैं, लेकिन वो बढ़ भी सकता है क्योंकि पहाड़ी रास्ता है, कुछ बता नहीं सकते। अब चलते हैं abbey falls, उसके बाद सीधा पहुँचेंगे Madikeri. और Madikeri का 2 लोकल साइट हम लोगों का पेंडिंग है जो लास्ट टाइम नहीं किए थे, वो कंप्लीट करेंगे। और उनमें से 2 अट्रैक्शन है बेसिकली, आपको दिखाएंगे और बताएंगे भी।
ये यहाँ ट्रैफिक लग गया और ये आगे वाला स्कूटी उस गाड़ी को जाके ठोक दिया ढाप। बहुत तेज़ दौड़ने जा रहा था लेकिन हो गया कल्याण। तो बेसिकली हाँ, जो बोलना चाह रहे थे, हम लोग आ गए हैं ये जीप स्टैंड जो जाने के टाइम में दिखा था, और यहीं से एक रास्ता निकल जाता है abbey falls के लिए। तो बेसिकली ये जो राइट साइड में जो रास्ता है ना, यही abbey falls जाता है। तो हम लोग यहाँ से यू टर्न लेंगे और ये abbey falls वाला रास्ते में घुस जाएंगे। तो हम लोग नज़दीक पहुँच गए abbey falls का। यहाँ बस, शायद बस का ये पार्किंग जोन है और हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
এদিকেই কি এদিকে মানে পেরিয়ে চলে আসলাম।
जानी ना এদিকেই হবে, এই তো সবাই এদিক থেকে। ओके, तो ये है abbey falls, Abbey actually falls का एंट्रेंस, और यहाँ पता नहीं टिकट लगता है कि नहीं, बट एनीवेज ये है एंट्रेंस। abbey falls तक जाने के लिए ऐसा कुछ रास्ता है, सीढ़ियाँ हैं बेसिकली एंट्रेंस के बाद, जो आप चढ़ के जाना पड़ेगा। और यही है फॉल्स। और ऑनेस्टली स्पीकिंग एक गनलू फॉल्स छोड़ के मैं जितना फॉल्स देखा हूँ, ये उनमें से सबसे ब्यूटीफुल है। ऊपर ऊपर दो छोटा छोटा स्टेप है, उसके बाद ये बड़ा सा फॉल्स है।
আন্ধ্রা।
बहुत बड़ा तो नहीं है जैसे हुड्रू या दसम हो गए, लेकिन खूबसूरत तो है। तो ये है falls basically. Let me just zoom out. हाँ, तो ये है बेसिकली फॉल्स। बहुत ज़्यादा पानी तो है नहीं, लेकिन मानसून के टाइम में इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी रहता है, मतलब पूरा एकदम भर भर के गिरता है फॉल्स से। और यहाँ नहाना या ऐसा कुछ करना अलाउड नहीं है। और एक बात है, यहाँ पहले एक हैंगिंग ब्रिज था, जैसा कि हम लोग कावेरी निसर्गधामा में देखे थे, एक हैंगिंग ब्रिज था। सेम यहाँ भी एक था, लेकिन अभी जो है ये टूटा फूटा पड़ा हुआ है, अभी एक्सेसिबल नहीं है, यहाँ से गेट बंद है। और एक चीज़, ऊपर से एक छोटा सा वॉच टावर भी है जहाँ से आप देख सकते हैं। Let's go there. Okay, तो हम लोग अभी निकल रहे हैं abbey falls से। हम लोग देख चुके हैं, यहाँ थोड़ा सा टाइम बिताए जंगल के बीच। वो सीढ़ी में कुछ चेयर्स रखा हुआ रहता है जहाँ हम लोग बैठे, थोड़ा भेलपुरी वेलपुरी खाए। ओके, अभी थोड़ा सा टाइम बिताने के बाद हम लोग रिटर्न कर रहे हैं Madikeri. और अगर टाइम परमिट किया तो हम लोग थोड़ा सा चलेंगे राजा's टॉम्ब और वहाँ देखेंगे क्या सीन है। और कॉफ़ी प्लांटेशन जाने का भी थोड़ा मन है, क्योंकि जब इधर आया ही हूँ तो वो थोड़ा देख लूँ।
এগুলো হাতে আছে, দেখাতেও তো কি।
अभी टाइम हो रहा है 4:58 और यहाँ से Madikeri ये 4.5 किलोमीटर्स है, जो कि जाने में लगभग 15 मिनट लगेगा। हालांकि गूगल बता रहा है कि 11 मिनट में पहुँच जाएंगे। तो प्लान में थोड़ा सा चेंज है। हम लोग पहले सोचे कि रूम चले जाते हैं क्योंकि रूम रास्ते पे ही पड़ता है ये, हाँ यहाँ जाने का। तो हम लोग सोचे रूम जाते हैं, चीज़ें थोड़ा ड्रम करते हैं, थोड़ा सा कुछ हल्का सा खाना पीना कर लेते हैं, फिर निकलेंगे। तो हम लोग का मैडम जो है अभी तैयार होके आ चुके हैं, ड्रेस वेस चेंज करके, तभी बोल रहे थे रुको रुको आप पहले रूम चलेंगे। खैर ठीक है, ड्रेस वेस पहन के आ चुकी है। अब हम लोग यहाँ से चल रहे हैं राजा's टूम, जो कि यहाँ से लगभग 650 मीटर्स है और जाने में लगेगा 2 मिनट। सही है, तो 2 मिनट में पहुँच जाएंगे अभी। यही जो रास्ता है लेफ्ट वाला जहाँ से बस आ रही है, यही रास्ता जाती है abbey falls या वो सब की तरफ। और तो यही है एंट्रेंस राजा's टूम की। पता नहीं हम लोग कहाँ बाइक लगाएंगे, पहले बाइक पार्क करते हैं फिर अंदर चलते हैं।
ওই তো ওই তো ওই তো ওই তো
अच्छा इधर है बाइक पार्क करने का जगह, लेकिन वहाँ नहीं पार्क कर सकते ना।
কি হলো?
तो बेसिकली यही है राजा's टूम। यहाँ एक गेट पे दो हाथी बैठे हैं, मतलब खड़े हैं, नहीं बैठे नहीं खड़े हैं आपको welcome करने के लिए। और ये है गेट, 10 रुपये करके टिकट है और ऑपोजिट में ही है टिकट काउंटर। आप टिकट लीजिए। और आपको यहाँ सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न होगा कहाँ बाइक पार्क करें, आप कहीं भी कर दीजिए। बेसिकली हम लोग ढूंढ रहे थे और बाद में फाइनली यहाँ पार्क किए गाड़ी गेट के सामने। और अभी चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या है। यह है एंट्रेंस और ये है बेसिकली राजा's टूम। मुझे उस पार जाना है और देखना है। यहाँ एक्चुअली दो है और दूसरा इधर है, दोनों का स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। इसको रिनोवेट किया गया है रिसेंटली, कलरिंग वलरिंग किया हुआ है, और ये थोड़ा पुराना मतलब पड़ा हुआ है। खैर चलते हैं उस तरफ, देखते हैं आगे क्या है राजा's टूम की, मतलब सामने की तरफ। तो बेसिकली ये है ऑपोजिट साइड में एंट्रेंस, और यहाँ डिटेल में लिखा हुआ है, मैं वीडियो में दे दिया हूँ, पढ़ लेना डिटेल में, मुझे अभी मूड नहीं है। और अच्छा यहाँ आप अंदर जा सकते हैं। बेसिकली एक मंदिर है, ओके, ये नहीं पता था। बेसिकली एक शिव जी का मंदिर है। बेसिकली ये दो नहीं, दो बड़ा और एक छोटा है पीछे। ये वाला थोड़ा सा छोटा है, मेरे पीछे जो अभी है ये थोड़ा सा छोटा है। जो मुझे लग रहा था कि ये वाला और ये साइड वाला दोनों सेम है, लेकिन ऐसा है नहीं। ये है राजा टॉम के अंदर वाला हिस्सा, जहाँ एक बड़ा सा पार्क है, मतलब बहुत बड़ा तो नहीं लेकिन एक पार्क है। और ये एक टूम्ब है और दूसरा, और वो पीछे वाला तीसरा। यहाँ कुछ समाधि भी है। ये टीपू सुल्तान के टाइम में इसका रिनोवेट किया गया था।
हाँ, बस इतना ही है राजा टॉम के बारे में। और ये पार्क है, ये अच्छा जगह है, मतलब if you want to chill out, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना चाहते हैं तो this is a good place. थोड़ी शहर से थोड़ा सा बाहर है, मतलब एकदम बाहर नहीं, जस्ट थोड़ा सा बाहर है, तो उतना हल्ला गुल्ला नहीं है, बहुत शांत है। मैं तो इधर सोया था काफ़ी देर तक घास के ऊपर, तो <laughs> अभी उठा हूँ, अब निकलने का टाइम हो गया है। सोचे कि हम लोग थोड़ा कॉफ़ी प्लांटेशन घूम के आते हैं अभी। ओके, तो राजा टूम देखना कंप्लीट हो गया हम लोगों का।
এদিকে করে বসুন না, পেছন দিকটা পুরো উড়বে আমার তুমি।
यहाँ खास कुछ है भी नहीं देखने का, एक पार्क है और 3 टूम्ब है। तो यहाँ से हम लोग सोचे कि अभी टाइम है तो हम लोग निकल जाते हैं कॉफ़ी प्लांटेशन की तरफ। और जो कॉफ़ी प्लांटेशन दिखाते हैं मैप में, वो Madikeri से लगभग 30 किलोमीटर्स के दूरी पे है, लेकिन वो एक्चुअल नहीं है, एक्चुअल कोई दूसरा ही है। तो ये हम लोगों को एक ड्राइवर भाई ने बताया, वो लोकेशन भी दिया। ये एक्चुअली नेशनल हाईवे है जहाँ से हम लोग Madikeri में बेसिकली आते हैं। जो बैंगलोर Madikeri रोड है वो यही है, और हम लोग थोड़ा दूसरा रूट से आए हैं तो इसलिए हम लोग बीच में उठे, नहीं तो इन स्ट्रेट जाएंगे तो Madikeri सर्कल आएगा। खैर हम लोग थोड़ा पीछे जा रहे हैं बैंगलोर की तरफ, यहाँ से लगभग 4.5-5 किलोमीटर है।